हलो फोक्स, you are watching sports tiger, this is अनुछ खाई, विरेंदर सेवाग को, असदरौफ को, रिश्वत दी थी, जिगा, रिश्वत खोरी घूस जो है, वो विरेंदर सेवाग ने दी थी, पैसो की वो रिश्वत नहीं थी, तरसल वो रिश्वत जो थी, वो किसी और ही चीज़ की थी, उसके बारे में हम पूरी तरीके से discussion करेंगे, बाचीत करेंगे, लेकिन, sports tiger को अभी तक आपने subscribe नहीं किया है, तो वह याद देरी किस बात की है, फड़ावट सब्सक्राइब करिए चानल को, notification की जो घंटी है, उससे भी फड़ावट प्रेस कर दीजिए, चलिए, अब आपको बताते हैं कि दरसल पूरा किस्ता क्या है, पूरा मुसला क्य विरिंदे सिवाग और असद रॉफ बहुत ही अच्छे दोस्त थे, और विरिंदे सिवाग को ये तो पता था कि असद रॉफ को branded कपड़े खरीदने का बड़ा शौक है, ब्रांड़े जूते पहने का बड़ा शौक है, तो उन्होंने एक दिन कुछ branded gifts जो है, आप ये कह सक मत करना जब मैं बलेबाजी कर रहा हूँ अब वरेंदर सेवाक को ये नहीं पता था कि असद रौफ इस सीज को इतना सीरिसली ले जाएंगे और 2008 में हुआ बिल्कुल यूँ ही 2008 मोहाली टेस्ट मैच भारत बना मस्टवेलिया वीवेस लक्षमन ने उस मैच में भारतिय टीम की नईया पार लगाई थी और उस टेस्ट मैच में कुछ यूँ हुआ मिचल जौनसन गेदबाजी कर रहे थे विरेंदर सेवाक को और विरेंदर सेवाक बहुती बढ़िया खिले थे 100 के करीब थे ऐसे में एक अपील होती है मिचल जौनसन के साथ-साथ पूरी ऑश्वलिंग टीम अपील करती है लेकिन असाद रौफ जो है वो उंगली खडी नहीं करते है ऐसे में रिके पॉंटिंग जो है विरेंदर सेवाक के पास जाते हैं रिकी पॉंटिंग जाते हैं फिर विरेंदर सेवाक के पास रिकी पॉंटिंग और असाद रौफ दोनों जाते हैं और पॉंटिंग पूँछते हैं कि दिरूब बताईए आप ने एज बिलकुल लगा है आप अपना काम करें एक विल्डिंग करें को आप भी एज लगता है कीपर बाजू में तो आप कभी क्या जाते हैं? नहीं जाते हैं तो आप मुझे अपना काम करनी दीजिए असद रॉफ को ओंका काम करने दीजिए और आप फिल्डिंग और कप्तानी करिए तो इस प्रकार ये पूरा जो चैप्टर था, ये पूझा जो किस्सा था इसको वरेंद्र सेवाग ने के इंटर्वु में बताया है, जो कि अपने आप में आप ये कहा सकते हैं कि काफी जादा एंटर्टेनिंग है अट ये सेम टाइंग ये भी देखने बड़ा दिल्चरस्प हो गया कि असद रॉफ ने आउट जो है क्यों नहीं दिया, क्या वो और ऐसे गिफ्ट चाते थे वरेंद्र सेवाग के दोरा और भी खिलाडियों के दोरा तो ये पूरा किस्सा जो धाना ये बहुत जादा इस वक्त चर्चा का विशे भी बना हुआ है और वरेंद्र सेवाग जो की हमेशा से एक अलग ही personality लगे है पूरे Indian cricket की जब मैं बात करता हूँ गाने गाते गाते वो shorts खेलते थे, चोके छके लगाते थे एक अलग ही अंदाद, एक अलग ही शैली के खिलाडी वरेंद्र सेवाग थे और असद रॉफ जो की एक elite panel का सदस्य थे ICC की जब हम मफाइस की बात करते हैं लेकिन 2013 में कुछ spot fixing की allegations उन पे लगिया और उसके बाद उनको बैन कर दिया गया उन पारिंग से और इस तरीके से किस्ता सामने आया है हमें बिल्कुल भी हरानी होने नीची है क्योंकि इससे ये पता लग सकता है कि क्या असद रॉफ और भी इस तरीके की चीजों में involved थे ठीक है ये तो मजाग मजाग में ये चीज हो गई और विरेंदर सेवाग ने expect नहीं किया था कि असद रॉफ ऐसा कर देंगे लेकिन इससे कि इनके असद रॉफ के नीचर का भी पता लगता है कि किस अप्रोच के साथ वो अंपायरिंग करते थे तो ये था पूरा किस्ता जो कि विरेंदर सेवाग ने खुद ने एक इंटर्वी में बताया है कि कैसे ब्रेंडिट कपडों के दोवारा उन्होंने एक बारी decision अपने favor में करवाया था रिश्वत जो है असद रॉफ को दी थी क्या कहना है आपके इस पूरे किस्ते के बारे में जरूर हमें comment करके बताईए वीडियो पसंद आया तो उसे जरूर लाइक कीजिए शेर भी इसे जरूर कीजिए और हमारे चानल को बिल्कुल सब्सक्राइब करें